अरियोम नारायन हरी आप सब लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल मैतरी टेरोड रीडिंग में सकारात्मक रूप से स्वागत है और आप सब लोग को व्यास्त रहें श्वास्त रहें स्वास्त होंगे तुभी यह दोनों चीजह साथ रहें तो और मस्त भी तो चले आज देखते हैं कि हमारे लिए क्या संदेश आ रहा है मैं पहले कार्ट से ले लेती हूँ उसके बाद हम रेटिंग शुरूर करते हैं आज बहुत कार्ट बाद जा रहा हैं देखते हैं कि प्रभू क्या आप खुशी ला रहा है आपे ले खुशी ले देखते हैं आपे लेखते हैं सुशी लेखते हैं चर्भू करो को कार्ट बाद देखते हैं कार्ड्स मने निकाल लिये हैं अब हम देखते हैं कि क्या मैसे जा रहा है क्या मैसे जा रहा है देकिये पहला कार्ड वो काड्य नारित मुणी जी तो दो यह काड़ यह नार्द बुनी जीक आपको मालूम है कि यह तो नारद रिशी नहीं ज़्यादा दैन्य टुकते नहीं जहां में रहती हूं मेरे यहां पास ही में एरफोर्स स्टेशन है तो एरफोर्स स्टेशन से फ्लाइड जो फाइटर प्लेंस है यह खुब उड़ते रहते हैं तो आज इनका शायद कुछ प्रैक्टिस वगरा चल रही होगी तो सुबह से बहुत आ जा रहे हैं तो इसकी डिस भगवान नारद मुनिगी आप तो जानते ही है कि नारद रिशी कहीं ज्यादा देर ठिकते नहीं है उनका काम है लोग लोग आंतर घूमते रहना उनका इसी तरह एका उनका बर्दान है उनको तो उससे क्या होता है कि उनके पास जो लेटेस्ट इंफरमेशन होती है वो बह जाएगी आप फिर कहेंगे कि बहुत डिस्टरबेस्ती सौंड में मिरे को कई मैसेज करते हैं अब्योस लेकिन मुझे भी कम रोशनी में दिकत होती है लेकिन क्या करें अब लाइट चली गई तो अपने हाथ में तो है नहीं तो नारगमुनी जी एक बहुत बुद्धिमान और बहुत विज्जम वाले परस्नेलिटी है हमारे सनातन धरम में खूब तपस्वी हैं बहुत तपस्या की है और बहुत बरदान प्राप्त हैं उनको तो वो आपको जो है ना सब्चुच्वर गाइड करेंगे आपकी जो आंत करी का अध्यात्मिक नति है ना वो सवताश्प्रित होगी उनकी अशिर वातते उनके अशिर्वात आप उनने या と या ना करें लेकिन वह हैं ना ना रिद्धमुनी जी का काम है कि इन्फर्मेशन देना तो आपके साथ आगे क्या घटना करम होने वाला है वो स्वता ही आपके अंदर बीज डाल देंगे आपको थोड़ा सा करना यह है, मैडिकेट करना है यह मैनिफेस्ट करना है जी निवर्स की तरफ से अपने आप आपको अंदर से आपको संकेत मिल जाएगा आपको कोई ऐसी अंदर से ही कोई प्रेड़ना आ जाएगी नारद मुनी जी के शिरवाद से कि आप उस काम को बड़ा वाइजली बड़ा विज्डम के साथ करेंगे जिस से आप एक इस दि pe पाएंगे धन भी पाएंगे खये खये पर शिद्धी और जैश में अंतर होता है हुआ जो आपकी जो सोल है जो आपकी आत्मा है वो भी जिग्यासु है जिग्यासु है और व भी सर्छ करती रहती हें कि हुअ उसको कहां से कोई अध्यात्मिक जानकारी प्राप्त हो इसके बाद अगला जो कार्ड है वो बगवान शिव का है और ये समय में शिव जी का ही चल रहा है सावन का तो जो शिव जी जो आपके कॉँछानियां न को दूर करने Commerce का है बाहर से आपको नशीया चले का सब्सक्राइधाच का का उसल नल दिल ऑजो everything आपको समझ में भी नहीं आएगा, यह होता है प्रभु का शीरवात, वो आपके अंदर ऐसा बीज डाल देंगे, जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप तनाप रस्त नहीं रहेंगे, आप कन्फ्यूजन में नहीं रहेंगे, आप बहुत अच्छे से कार्ये को करें और झाम आपको एक चिंतह होती थि बड़ा घशा आते थि आंदर से, अब वह भी नहीं होगी, क्योंकि आपर धिक्षएन धुर हो रहे हैं, जब लस दो दर रहे हैं, तो बहुत सारी बात इन में आप कख थि चली जा रहे हैं, इसके पाद दला कार्ट जो है, वो बतारहा अपने स्वाइब रखना है कि आपको बैलेंस करना सीखना होगा, परिस्तेतियों में बैलेंस करना, लोगों से बात्चीत करते हुए अपने आपको संतुलित करना, अहार विहार संतुलित रखना, और अगर आप कहीं decision making authority है, तो वहां बादे बैलेंस्ट वे में बड़े संतुलित वहबार करना, परिवार के साथ संतुलित वहबार करना, और सब को कुरा मान सम्मान देना, और जहां किसी को समझाना है तो वो समझाने के लहजे में बात करना, समझाने का लहजा प्यार वाला तो नहीं हो सकता है, समझाने का लहजा तो फिर समझाने वाला ही होता है तो आएए क्या है कि अपना सचारो रूप से काम करना है तो आना भी पड़ेगा लेकिन ज्यादा आपको लोगों को टोग अटाकी नहीं करनी पड़ेगी कुई कि सारे आपके साथ कॉपरेट कर रहे हैं और आगे भी करेंगे क्योंकि वैसे ही आप एक बहुत बुद्धिमान व्यक्ति हैं और आप अपनी बुद्धिमत्ता से काम करते भी है और करेंगे भी लेकिन इस दौरान अपना थोड़ा वैश थीख रखियेगा है कर दो कुछ प्राउल्म आसकता है उसको थोड़ा सम्हल के चाहिए तो देखियों मैंने पहले काडना कि वो कहीं एक जगे टिकते नहीं है। उनका काम जहां भी जोब करें काम करें वो काम भी आपका टूर वाला होगा गुमने वाला होगा। कहीं आप जादा दे, टिक नहीं पाएंगे, क्योंकि पहले कार्ट से ही मुझे समझ आगया था, कि कुछ इस तरह की आगई बात बनेगी, और वो कार्ट बोली रहा है, कि आपको तुरिंग जॉग होगा, आपको नए नए लोगों से मिलने का मोका मिलेगा, जब नए लोगों को आगे बढ़ाने में भी सायोग करता है, तो इस तरह आप जैसे जैसे लोगों से मिलेंगे, वैसे वैसे आपकी जिग्यासा भी शान्त होगी, और आपका ज्यानवर्धन भी होगा, और आपको बहुत कुछ और नया नया सीखने को भी मिलेगा, तो वही आप, वो लोग ल कही अंतर राज्य भूमिया, अंतर राज्य भूमिया, इसके अगला काड आप देखकर प्रसंद हो जाएंगे, गनपती जी का है, गनपती जी अपना पूरा आपको भरपूर अशेरवाद दे करके आपको आपको आगे बढ़ा रहे हैं, और गनपती जी के अशेरवाद से आप दिशाहिन नहीं हो सकते, क्योंकि गर्णपती जी बुद्धी के देखता है, वो आपको कभी भी आपकी बुद्धी को डिरेक्शनलिस नहीं होने देंगे, आपको हमेशा एक सही मारक में ही रखेंगे, और उनका बहुत आशीरवाद है, आप सक्सेस्फुल एक्शन सक्सेस देना प्रमात्मा के हाथ में है, तो जब आपको सक्सेस मिल जाती है, तो क्या कहते है, कि मा ने तो बड़ा सक्सेस्फुल एक्शन के लाता है, तो मैं पहले से ही कहारी हूँ कि सक्सेस्फुल एक्शन केजिए, इसके बाद इसके आगे, जो आप, यह आपकी बाहर वो भी लोगों को देखने को मिलेगी, वो किस तरे की होगी, ये तो हर बेक्तिक अपना अलग-अलग है, क्योंकि सबकी फिल्ड अपनी अलग-अलग होती है, तो हर एक का अपना अलग-अलगी साथ किताब होगा, लेकिन होगा. और आप हर काम को बड़े समझवे के साथ, इंटिग्रेशन के साथ करेंगे, लाइट आगे, तो आप काम को बड़े इंटिग्रेशन के साथ करेंगे, जिससे आप किसी भी शहर में जाएं, लेकिन आप अपना में जो आपको आफिस है, आपका हेट आफिस है, जो रिजनल जिससे आपको काम करने में कोई परिशानी नहीं होगी ट्रेवल आपका बड़ा अच्छा रहेगा उससे यूनिटी भी बनेगी यूनिटी आपकी नहीं मतलब आप जिस संस्ता के लिए काम कर रहे हैं उनको अच्छी स्ट्रेंट मिलेगी आपके लिए सब्सक्राम से और अप आपको अशीरवात प्राप्त है नारदमुनी जी और गणपती जी का भी और विश्नु जी का भी और के चाहिए जितनी आज की रिडिंग आपके साथ रेजोनेट किये उतनी रखेगा जो ना करें उसे छोड़ दीजिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा ल लगे तो मेरे यूट्यूब चैनल को अधीक से अधीक सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए हरियों नाराइन हरी